हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to my vlog. तो ये व्लॉग है ब्राइडल का, मीन्स ये है शादी का व्लॉग। तो ये है हमारी ब्राइड जो अब होने जा रही है तैयार। तो हम लोग जा रहे हैं पार्लर इसे लेकर के। तो ये बिट्टू मुझे बहुत मानती है, तो इसने कहा आंटी आप ही मुझे लेके जाना है। हम आ गए हैं पार्लर में बिट्टू को यहाँ पे तैयार करने के लिए। और ये देखिए जो है पार्लर में उनका तैयार होना शुरू हो गया है। सबसे पहले <laughs> लेडीज़ का थ्रेडिंग बनना वो बहुत इम्पोर्टेंट है, तो थ्रेडिंग बनाई जा रही है। और जो है जो थ्रेडिंग बना रही हैं वो मेरी चाची लगती है, मेरी आंटी है, मेरी आंटी सास है। <laughs> तो जो है मैं उन्हीं के पार्लर में लेके आई हूँ। और ये जो है साथ में वो मौसी जी हैं। ये देखिए मैं बना रही हूँ व्लॉग अपना। <laughs> और जो ब्राइडल है उसका मेकओवर होता जा रहा है, तो मैं जो है वीडियो शूट करती जा रही हूँ। वीडियो में बने रहिएगा, आपको पूरा मेकओवर जो है ब्राइडल का दिखाया जाएगा। तो ये देखिए अब हो गया है, इनका आँखों का मेकअप हो गया है। और देखिए कितनी सुंदर लग रही है मेरी मौली। तो भाई मेकअप का तो अलग ही बात है, यानी मेकअप का कहना तो क्या कहना, आ, भाई कहते नहीं है बदल ही जाता है इंसान। तो अब इनका जो है मेकओवर होता जा रहा है, आंखों का मेकअप हो चुका है, थ्रेडिंग भी सेट हो चुकी है और जो है टचअप दिया जा रहा है। बहुत सारी चीज़ें जो जो की जाती हैं, बहुत सारी तो मुझे पता भी नहीं है। हाँ, तो उस हिसाब से चाची मेरी तैयार कर रही हैं इनको। आजकल के मेकअप का तो कहना ही क्या है, हम लोगों के टाइम पे तो इतना अच्छा मेकअप भी नहीं होता था, एच डी वेच डी तो पता ही नहीं था। तो आजकल तो एच डी मेकअप होता है, तो बहुत ही सुंदर ब्राइड लगती है। तो ये जो है, और सबसे इम्पोर्टेंट आजकल जो है वो आई लेसेस भी आ गई हैं, तो आंखें तो और सुंदर हो जाती हैं मेकअप करके। तो देखिए तो है कितनी सुंदर इसकी दो आई आईज़ हैं लग रही हैं, ये देखिए बहुत सुंदर लग रही हैं आईज़। और जब लेंस वगैरह लगेगा, आजकल तो लेंस भी चल गया है आई लेंस, तो उससे और भी सुंदर ब्राइट लगती है। तो I think I का मेकअप तो कंप्लीट हो गया है इसका। अब जो है जो है एक्स्ट्रा टचअप और फाउंडेशन और जो भी फेस पाउडर वगैरह जो कुछ भी होता है, जो जो <laughs> बहुत सारी चीज़ें होती है, वो उससे जो है इनको फाइनली जो है लुक दिया जा रहा है फेस का, और नेक को भी कवर किया जा रहा है। तो ये देखिए कितनी अच्छी लग रही, कितनी सुंदर लग रही है। देखिए अब लिपस्टिक का काम हो रहा है, लिपस्टिक लगाई जा रही है रेड कलर की, क्योंकि रेड कलर का ही लहंगा है तो रेड कलर की ही लिपस्टिक लगाई जा रही है।
एक सिंपल लुक और एक ये हैवी हैवी मेकअप वाला लुक देखो तो कितना जो है बदलाव लगता है फेस में, पर बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है हमारी ब्राइड। देखिए तो इसकी जो है लिपस्टिक लगाई जा रही है, रेड हॉट रेड, और बहुत ही खूबसूरती से चाची लगा रही हैं। और चाची ने बहुत ही सुंदर तैयार कर रही हैं, बहुत ही सुंदर अभी तक लग रही है। थोड़ी ज्वेलरी भी पहन ली है मौली ने। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप उसे तैयार होते देखिए आप और वीडियो में बने रहिए। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो देखते रहिए। देखिए स्टेप बाय स्टेप जो है मेकअप होता जा रहा है इसका। चाची लिप्स पर आउटलाइनिंग कर रही हैं जिससे लिप्स और भी खूबसूरत लगेंगे और जो साइड है उसे कवर कर रही हैं। तो ब्यूटीफुल मौली और भी ब्यूटीफुल होती जा रही है। तो फेस का मेकअप डन। अब आई थिंक इन्हें ज्वेलरी पहनाई जा रही है। ज्वेलरी से जो है और मेकओवर अच्छा होता जा रहा है। ज्वेलरी भी काफ़ी सुंदर लग रही है, गोल्डन और रेड में है। आ, और ग्रीन भी चलती है, ग्रीन पहनाइए या मैचिंग का पहनाइए, मैचिंग का भी बहुत अच्छा लग रहा है। हैवी हैवी सी ज्वेलरी है, देखिए पूरा नेक जो है वो भर गया है। अब इसी पे लॉन्ग वाला मंगलसूत्र टाइप का जो आ, हार होता है वो भी डाला जाएगा और कान के और जो भी पूरा सेट है वो भी पहना जाएगा। तो धीरे धीरे जो है हमारी मौली तैयार होती जा रही है। ये है चाची का पार्लर। तो हरदोई से जो भी बिलोंग करता है, जिसे भी तैयार होना हो, चाची हमारी बहुत अच्छा मेकअप करती है। तो आप लोग जो है यहाँ से अपना मेकअप करवा सकते हैं, side makeup, party look makeup, bridal makeup, सारे मेकअप चाची के पास अवेलेबल है। तो आप लोग यहाँ से जो है क्या नाम चाची के यहाँ से चार्मिंग ब्यूटी पार्लर, यहाँ से आप मेकअप करवा सकते हैं। तो कानों में इयरिंग डाले जा रहे हैं, इतने हैवी हैवी इयरिंग होते हैं, मुझे तो अपनी शादी का याद आ गया भाई, इतना दर्द होने लगे थे कान के, मैंने तो निकाल के रख दिए थे। फिर जब बारात बिल्कुल आ गई थी, जब जाने की तैयारी हुई थी, मैंने दोबारा फिर वो पहने थे कान में। मेरे तो कान इतने दर्द होने लगे थे, कान के जो छेद भी हैं वो भी मेरे बहुत छोटे छोटे से हैं, जिस कितनों के बहुत अच्छे बड़े से होते हैं तो उन्हें तकलीफ़ नहीं होती, मुझे तो बहुत तकलीफ़ होती है। मैं अभी भी गोल्ड के अलावा ज़्यादा नहीं पहन पाती हूँ, थोड़ी देर पहना और निकाल के रख देती हूँ। तो, तो ये जो है इतने हैवी होते कि पूछिए नहीं। तो गले की ज्वेलरी तो पहन के मौली कंप्लीट हो गया है, उसका गला जो है बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही प्यारी लग रही है देखिए।
अब आ गई है बारी हेयर स्टाइल की, तो इनकी हेयर स्टाइल की जाएगी। और ये देखिए अब जो है चाची जो है हेयर स्टाइल बनाना शुरू कर दिया है चाची जी ने। जो है ये भी बहुत टफ काम होता है जो है, क्योंकि जूड़े जूड़ा और जो भी है मतलब पूरा स्टाइल वगैरह सिर पे बनाई जाती है, उसी से पल्ला भी रुकता है, तो बहुत ही अच्छी और हैवी मतलब बनानी पड़ती है जिससे हमारा गजरा और चुन्नी सब रुक जाए उसी पे। तो अब इनका जो है हेयर स्टाइल का काम शुरू हो गया है। बीच की मांग निकाली जा रही है क्योंकि ये बाद में भी बहुत सही रहता है, जब मांग वांग भरते हैं तो फिर बीच की मांग निकली होती है तो आसानी रहती है इसमें। और मांग टीका भी जो है वो थ्री पार्टीशन वाला है, तो मतलब थ्री पार्ट वाला है, बीच वाला और साइड बाय साइड वाला, इसीलिए जो है मांग निकाली जा रही है। और बाद में भी काफ़ी अच्छा रहता है मांग भरने के लिए, तो जो है फिर हेयर स्टाइल नहीं बिगड़ती, जूड़ा नहीं बिगड़ता है। तो ये बीच वाली मांग निकाल करके इनकी हेयर स्टाइल बन रही है। वाह, तो देखिए गजरा भी लग गया है और हेयर स्टाइल भी कंप्लीट हो गई। बहुत ही सुंदर सा जूड़ा बनाया है। और ये देखिए ओरिजिनल फूल का ये गजरा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और जो है मांग टीका पट्टी भी भाई लग गई है, तो मौली तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है, बहुत ही प्रिटी लग रही है देखिए। तो इनका जो है एकदम हो गया है काफ़ी कुछ फाइनल लुक तैयार। और लास्ट स्टेप मुझे लग रहा है जो है टचअप चल रहा है। बहुत ही अच्छी लग रही है, एकदम फाइनल रेडी हो चुकी है फेस से और जूड़े से। और तो है अब थोड़ा बहुत रह गया है इनका मेकओवर होना, बाकी काफ़ी कुछ तैयार हो चुकी है। तो बहुत ही अच्छी लग रही है, कमेंट बताइए अच्छी लग रही है ना बिट्टू? हम लोग आंखें बहुत चलाते हैं ना, तो इसीलिए जो है अब जो है क्या नाम काजल लगाया जा रहा है, क्योंकि काजल निकल जाता है ना थोड़ा बहुत, हम लोग क्या क्या आंखों से आंसू आने लगते हैं या आंखें बहुत चलाते चलाते वो थोड़ा सा हट जाता है, तो जो है काजल दोबारा से लगाया जा रहा है। मौली की आइज़ बहुत ही प्रिटी लग रही है, आपने देखा ना, मुझे तो बहुत ही अच्छी लग रही है।
आईज़ पे आई लेसेस जो है चार चांद और लगा देती है। आजकल का ये मेकअप जो है बहुत ही अच्छा हो जाता है, जो है आई लेसेस लग जाती तो और भी आईज़ जो है बहुत अच्छी लगने लगती, बहुत उभर के आती हैं, जिसे कहते हैं ना बोलती आँखें। वाह, तो हमारी जो है ब्राइड है वो तैयार हो गई है। अब उसका दुपट्टा सेट किया जा रहा है। दुपट्टा भैया बहुत हैवी होता है तो काफ़ी पिन लग जाती है, काफ़ी मेहनत लगती है दुपट्टा सेट करने में भी। तो जो है अब इनका दुपट्टा सेट किया जा रहा है, अभी सिर पे डाल के और कमर पे बिल्कुल फिक्स कर दिया जाएगा, जिससे बिल्कुल भी ये हिले ना। और लहंगा भी काफ़ी सुंदर। हे गाइस, तो उधर हमारी ब्राइड तैयार हो गई, इधर मैं भी तैयार हो गई। तो ये मैंने रेड और ग्रीन कलर की साड़ी पहनी है। भैया मुझे ठंड में ठंड बहुत लगती है, इसलिए भैया मेरा फैशन वैशन नहीं होता ज़्यादा। तो मैंने तो भैया डाला है कोट ग्रीन और डार्क ब्लू कलर की मैचिंग का ही, ब्लैक कलर की शॉल ले ली। और ये मेरा सिंपल सिंपल सा लुक। भैया बहुत ठंड लग रही थी, बस जाना था क्योंकि बहुत ही ज़्यादा प्यार मिलता है इनके परिवार से। इन्होंने सब कहा था कि सब लोग आइएगा, तो मैं गई थी, मुझे जाना ही पड़ा, वरना मेरे को मेरा मन तो नहीं था जाने का ठंड में, बट इतना प्यार जहाँ होता है वहाँ जाना पड़ता है। तो मैंने भैया सिंपल सिंपल सा लुक लिया है, चूड़ा पहना है, सिंपल सा जो है मेकअप किया है, आप देख सकते हो। और ये देखिए हमें रास्ते में मिल गई इसी की बारात, <laughs> मौली की बारात मुझे रास्ते में मिल गई। तो वो लोग जो है अपना डांस वगैरह कर रहे थे, तो हमें साइड करवाना पड़ा, तभी हम वहाँ जा सकते थे आगे, नहीं तो जो है रोड जो है बंद बंद हो जा हो गई थी, मतलब हम लोग नहीं निकल पा रहे थे, तो फिर साइड करवाना पड़ा ये झांकी वगैरह। बैंड काफ़ी सुंदर था और इन लोगों को काफ़ी परेशानी हुई, पर क्या करें, हमें जाना था तो हमें रास्ता लेना था इनसे।
ये बढ़िया डाले जनरेटर व्यवस्था पूरी है। व्यवस्था कंप्लीट व्यवस्था है। ये गांव लड़के हैं बराती वाले?
ये सब गांव के हैं, बराती कुछ नहीं।
अच्छा।
ये सब गांव के।
अच्छा।
हम लोगों ने सोचा नहीं था कि हम लोगों को मौली की बारात मिल जाएगी। हमको लगा देर लेट हो गया है, बट साढ़े दस बज रहे हैं इस टाइम पे, पर हमें लेट नहीं हुआ क्योंकि बारात तो पीछे है। और फिर मैं घर पे आ गई मौली के, और मैंने कहा भाई मौली के साथ भी थोड़ा सा वीडियो बना लेती हूँ। तो मैंने दूसरे से रिक्वेस्ट करी थोड़ा सा मेरा वीडियो बना दो। तो ये देखिए मौली के साथ मैं अपना वीडियो बनवा रही हूँ। भाई मुझे बहुत ठंड लगती है और छोटा बच्चा है, तो इसलिए मैं भैया उसी हिसाब से तैयार होके आई हूँ। बहुत ज़्यादा ज्वेलरी वेलरी कुछ भी नहीं मैंने डाला है, बस सिंपल। बट कहते हैं ना सादगी में भी सुंदरता होती है, तो I think ठीक ही लग रही हूँ। <laughs> तो आप लोग कमेंट में बताइएगा ठीक लग रही हूँ ना।
सही से दिखाओ जरा।
हाँ। और बाहर जो है पहराउन का कार्यक्रम चल रहा है, जिसमें लड़की के माँ बाप को कपड़े वगैरह दिए जाते हैं। वो कार्यक्रम बाहर हो रहा है और औरतें जो है गांव में जो गाए गाने गाए जाते हैं वो गाने गा गा के वो कार्यक्रम हो रहा है। ये मौली की मम्मी है।
अच्छी लग रही है बहुत।
और ये मौसी जी हैं जो हम लोग के साथ पार्लर में गई थी, आपने देखा हो स्टार्टिंग में। देखिए मौसी जी भी कितनी प्रिटी लग रही है। मौसी जी ने सेल्फ मेकअप किया है, बट बहुत ही अच्छी मौसी जी भी लग रही है। तो मौसी जी आप बहुत ब्यूटीफुल लग रहे हो।
भैया ये मग्गा में पानी ला दो तो ना खाने खाने ला दो तो मग्गा पानी तो एक गिलास।
मैं बाहर नहीं गई तो मेरे लिए तो भोजन यहीं पे आ गया। देख ले खूब सारी वैरायटी है, खूब ढेर सारा भोजन आ गया।
खड़ी करो
तो गाइस जयमाल के लिए जयमाला भी आ गई, वो मौसी ने पकड़ी हुई है। ये देखिए काफ़ी अच्छी माला है, फूल है, मौसी इसको लेके खड़ी हुई है। और बाहर जो है बारात अब आ चुकी है। और ये देखिए ये हो रहा है द्वाराचार कार्यक्रम, द्वाराचार हो रहा है यहाँ पे। और तो देखिए सारे बाराती और जो गांव के लोग हैं वो इकट्ठा हैं। मैंने आपको बताया गांव की शादी तो भीड़ देखिए कितनी है, और जितनी भीड़ है उतनी ही ठंड भी थी। तो ये देखिए द्वाराचार कार्यक्रम चल रहा है। मेरे हस्बैंड और मेरा बेटा भी कार्यक्रम एंजॉय कर रहा है, वो भी बाहर से देख रहा है और खुश हो रहा है। बट ठंड बहुत ही ज़्यादा थी और टाइमिंग इस समय साढ़े बारह के ऊपर का टाइमिंग हो चुकी है और अभी द्वाराचार का ही कार्यक्रम चल रहा है।
पापा का पाप, पापा का बना लिया।
छोटे मियाँ को काफ़ी ठंड लग रही है तो वो मेरे चिपक गया है। लेट भी काफ़ी हो गया है क्योंकि एक बज रहा है और अभी जो है द्वाराचार का ही कार्यक्रम चल रहा है। तो जयमाल होने में काफ़ी टाइम था, जिसकी वजह से हम लोग जो है घर चले आए क्योंकि बच्चों के सोने का भी टाइम था। तो व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.